जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं रेलवे रिक्वायरमेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कि जिस जैसा कि आपको पता है कि लगभग पाँच साल होने को आए होने को हैं और रेलवे में अभी तक जो है नई वैकेंसी देखने को मिल नहीं रही है। तो पता नहीं रेलवे कर क्या रहा है कि वो वैकेंसी देखो, उनके पास वैकेंसी ऐसा भी नहीं कि उनके पास वैकेंसी नहीं, उनके पास वैकेंसी तो है लेकिन वो देने का नाम नहीं ले रहे। बस वो कर क्या रहे हैं कि दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन का जो है इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही इलेक्शन जितना जैसे ही करीब आएगा इलेक्शन वैसे ही वो वैकेंसी दे देंगे। तो ये जो जो है छात्रों के साथ जो है पूरी तरीके से अन्याय हो रहा है और रेलवे कर क्या रहा है, सिर्फ जो छात्रों को एक मोहरा बनाकर इस्तेमाल कर रहा है। जैसे कि आपको पता था कि 2019 में जैसे कि उसने क्या किया था कि जैसे लोकसभा चुनाव आए वहाँ पर जो है उन्होंने जो है वैकेंसी एक लाख एक लाख तक वैकेंसी दे दी थी दे दी थी ग्रुप डी में। लेकिन उसके बाद सोचिए पाँच साल होने को आए हुए, मतलब चार साल से ज़्यादा समय हो चुका है, अभी भी जो है वैकेंसी देने का नाम नहीं ले रहा है। बाकी और सभी जोनों में जो है आप देखा जाए तो अगर सभी डिपार्टमेंट में जो है वैकेंसी आ रही है, चाहे आपका एसएससी हो, एसएससी ने तो बहुत सारी वैकेंसी दी है अपने इन चार साल को कार्य कार्यकाल अगर देखा जाए एसएससी का, तो एसएससी ने बहुत सारी वैकेंसी दी हुई है। उसके बाद अगर देखा जाए तो आपका जो है रेलवे रेलवे में अभी अभी जो है पिछले चार सालों में कोई भी वैकेंसी देखने को नहीं मिल रही है। तो कल आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो आपको हैशटैग दिया गया है ऊपर रेलवे न्यू रोजगार दो, जी हाँ दोस्तों रेलवे न्यू रोजगार दो पे जो है कल आपको ग्यारह बजे, जी हाँ दोस्तों कल आपको जो है ग्यारह बजे जो है ट्वीट पे ट्वीट, ट्वीट पे ट्वीट जो है करना है, ताकि जो है आपको रेलवे तक बात पहुंच सके, ताकि आप लोग को जो है नई नई जो है जल्दी जल्दी जो है रिक्वायरमेंट देखने को मिल जाए, चाहे वो वैकेंसी आपकी एएलपी की हो, चाहे ग्रुप डी की हो, चाहे उसके बाद आपकी एनटीपीसी की हो, चाहे जिसकी वैकेंसी हो, लेकिन रेलवे में वैकेंसी वैकेंसी जो है देखने को मिलनी चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो है बच्चों को पूरी तरीके से एक मोहरा बना के रखा हुआ है और सिर्फ उनका जो है इस्तेमाल किया जा रहा है कब, चुनाव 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 के लिए। सिर्फ उनका जो है इस्तेमाल कहाँ होता है तो चुनाव के लिए। ये सरासर अन्याय है जो कि स्टूडेंटों के साथ हो रहा है। तो ये इसको जो है आंखें खोलने के लिए जो है आपको कल ट्वीट करना है और इतना ट्वीट करना है ताकि जो है ये बात जो है ऊंचे अधिकारियों तक, खास करके रेल मिनिस्टर तक ये बात पहुंचनी चाहिए, जो कि वो सिर्फ बोल क्या रहे कि हमने जो है डेढ़ लाख वैकेंसी दी हुई है तो पुरानी वैकेंसी को लेकर के बैठे हुए हैं, तो आपको जो है नई वैकेंसी की उनसे मांग करनी है। तो ऐसे अमेजिंग फिर जानकारी को पाने के लिए चैनल को शेयर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।